हेलो फ्रेंड्स वंस अगेन वरी वार्व मेकम टू यूर ओन चैनल तो टुड़े वी विल्टिसक्स अबाउट मैथमेटिक्स एंड साइंट्स चीहां आज हम करनी तेम विज्ञान की बारे में बात करेंगे इसमें जो क्वेश्चेंस आहे थे इसको मैं अपनों को सॉल्व क करता हूं कि लास्ट जो अपने पहला पार्ट था इसका वो देख लिया होगा पार्ट सेकेंड आज हम इसका सुरू करने जा रहे हैं तो चलिए पहला प्रस्ट शुरू करते हैं हराष्टी पार्ठी चरिया की रूप रेखा 2005 के अनुसंसा के अनुसार सभी के लिए गणि उपलब्द कराने का व्यापक उद्देशन में लिकितम से किस से संद्रेख है यानि कि विच ओफ फॉलाइंग अलाइन विद्ध ओर अब्जेक्टिव्स ऑफ अचिविंग मैथमेटिक्स फॉर आल एच पर एंसी ऑफ 2005 यानि कि सभी के लिए अगर गणित की बात करें तो जिए इसमें कोई संद्रेख नहीं था कि बांकि जो आप्शन्स थे बिल्कुल अटपटे से थे इस बार मैं पहले भी कह रहा हूं कि पेपर ठीक ठाक था लेवल तो मुझे उमीद है कि आप लोगों का क्लियर होना चाहिए तो इस बार मैथ में भी आप लोग बताएगा कि कितने questions आपके सही हुए है तो चलिए इसका जो सही उत्तर था वो है fourth one चिया विभिन छेत्रों और विभिन सामाजिक सम्हों वाले करित्यज्यों के योगदानों की विशेश्चताओं पर बल देना चाहिए ठीक है Contributions of mathematics from different regions and different social groups should be highlighted Next question है कनिती कक्षा को प्रभावी बनाने के लिए कनिती कक्षा को प्रभावी बनाने के लिए इनमिल्केस में से क्या प्रभावी है Which of the following is considered as a characteristic of an effective mathematics classroom तो effective mathematics classroom का इसका वी सही उतर फोर्थी है कि एक प्रश्न को हल करने के लिए विभिन तरीकों को प्रोच साइड करना चाहिए Multiple ways of approaching a problem are increased Next question देखते है आयतन के मापन में शिक्षण और अधिकम में निमिल्कित में कौन सी प्रक्रिया वांजनी है Which of the following is desirable practice in context of teaching and learning of measurement of volume तो volume को करने के लिए आप क्या करेंगे कि विध्यार्थियों को एनक्रेज करना चाहिए विध्यार्थियों को बिनने आक्रियों के आयतन है तो प्रयासूं की कल्पना के लिए प्रोच साहिद करना चाहिए यहां पहला इसका सही उतर है जामती बहुत की प्रगतिय दिहास करम होती ना की तरक संगत करम में ठीक है प्रोग्रेश्यों मेट्रिक आइडियास फॉल्व है हिस्टोरिकल रैदर दन लॉजिकल ओडर तो यह जो हैंका इतरा से कहें जो बच्चों की समझ है वह यहां पर सही नहीं है इसको अंडेस्टेंडिंग के लेवल पर थार्डिस दर राइट आंसर 35 क्वेश्चन ठीक है आज हम सीधे आंसर में लेंगे दोस्तों इसमें ज्यादा डिटेल मनी जाएंगे हम क्वेश्चन के तो आप लोग अपने आंसर मिलाएगा इसको इसको देखिए क्वेश्चन को तो इसमें एक स्कूल जो इसका एक मैंटिक्स का रूल है ठीक है बोर्ड मास्क का रूल आपने रूल यूज करके इसको निकालना था तो इसका सी उतर आ रहा था आपका 46 is the right answer next question था ये भी एक easy question था आठ हंको यदि आठ हंको वाली संक्या 30x086 y88 से भाज है तो 3x plus y कमान क्या है तो 3x plus y कमान यहां पर आ रहा था 5 अगला question था yes 6 2 upon 3 plus 2 1 upon half इस तरह से जो मान दिया गया इसका मान जो आया था आपका minus 11 और 1 upon 12 ठीक है this is the right answer next question था पूनांक एक से सो तक के मध्या भाजी गूगू की संक्या क्या है अब इसमें थोड़ा दोस्तों डाउट है आप लोगों ने इसका भेजा है क्या रीचक के लिए या नहीं ये अगर कुछ confirm है तो बताई हो क्यों कुछ लोग कह रहें साथ और कुछ है आठ ठीक है तो आयोगने इसमें सेवन को सही उत्तरवाना है चलिए अगला प्रशन देखिए अगला प्रशन था यदी अदो सिक ग्यारज चैयाठ एज उकल टू दो की घात एक इंटो तीन की घात भी इंटो स साथ की घात सी तो एबी सी और ती सी जो प्राक्तिक संख्या है तो इनका मान निकालना था अपने फोरे मानेस फाइबी प्लस सी तो इसका सी साही सी जो उत्तर आ रहा था वह आ रहा था तीन जियां थर्ड इस दर राइट आंसर अगला था माना की एक्स वर्च सबसे छोट नेक्स टैम वाट नंबर शुट भी सब्सक्राइब फॉर्म इज ऑफ टिकन इमलेखित में से कौन सी संख्या इन संख्या इन जो चार संख्या है हमें दी गई थी ठीक है इन में से हम क्या घटा है तो इसी करम में संख्या समान उपात्म हो जाए तो आपको यहां पे 17 और तो एबी सी में क्या अंतर है तो एबी सी में अंतर आ था आपका 450 रुपीज का यह उतर सही है अगला है टोक्रियों ए और बी में रखे फलों के संख्या में सावन अनुपात नौ का अनुपात है यदि टोक्री ए मैसे 6 फल निकालकर टोक्री भी में डाल दे तो यह अन कि इस बार आपको नहीं हुआ या कुछ भी है तो आपको कम सिंग में यह पहली बार दिया एक अंदासर जुरू आगया हो कि इस तरह के क्वेशन आते हैं ठीक हो हार साल इसे तरह के क्वेशन रिपीट होते हैं तो आपको इन ही मेहनत करनी है ठीक है नेक्स है तो जो सेथर था हमारा 4th one एक नेक्स्ट है चार तिरफुजों की भुजाएं नीचे दी गई है ठेक है तो इन में से कौंसा सम्मझ समकों तिरफुज बनाता है तो यह सम्मझ था अपका 3rd One फोर्थ वन सॉरी फोर्थ वन इसका सहीवत्वर था ठीक है यानि कि थर्ड यह जो 11 सेंटिमेटर 60 सेंटिमेटर और 61 सेंटिमेटर यह संकोर्ण तिर्फुच बनाता है अगले हैं है कि तो कि समकोर्ण तिर्फुच का आपको पताइए कि कोई भी दो भुजाह हैं तीसरी बुजाज होगी दो जो बढ़ी होगी नेक्स्ट किसी चतरपुच के कौन तीन अनुपाद 5 अनुपाद 7 अनुपाद 9 नुपाद में तो कि सबसे छोड़े था बड़े कौन का अंतर है नपे डिग्री कि किसी त्रिपुच का पाइमा 12 संटिमीटर और यदी इसकी सभी बुजाओं की लंबाई को पूरांग में दिया गया है तो इसके कितने त्रिपुच संबाओं है तो इसके त्रिपुच संबाओं है तीन थर्ड इस दा राइट आंसर कि नेक्स फुक्षिन था एक घनाबार गुद्ण घनाकार गुदाम की लंबाई चोड़ाई और उचाई क्रमस 56 मीटर 42 मीटर और 10 मीटर और इसके अंदर अधिक्तम कितने घनाबकार टिपे रखे जा सकते हैं यादी परते एक डिपे की लिभी माइं 2.8 मीटर 2.5 मीटर इंटू 70 सेंटी मीटर है तो अपने यहाप पर देखना था ठीक है सेंटी मीटर को आपने मीटर में चेंज कहीं होगा तो इसका जो सई से उतरा रहा है वह है 4800 कि नेक्स्ट है किसी लंब वर्ती बेलन के आधार की परिदी परिदी 528 सेंटी मीटर और सब्सक्राइब को चाहिए 2 मीटर है तो बेलन का आयतन जो आपने मानना है हुआ है पाइस उकल टू अपाउंट 7 तो इसको सीधा सीधा फॉर्मिलर रखता था और इसका सीधा उतरा था 4.4 352 नेक्स्ट है किसी चतुरुपुज का शेत्र पर 227.2 cm2 है और इसके विकंड प इस विकंड की लंबया थी 28.4 cm नेक्स केसिन था यदि 5 आप स्मोल बेकर इसार 3x ब्स प्रीक्त प्रीय्ट लोग मानना सेट श्मोल ब्राक्ट इस्टार्ट शिक्स प्रसस्ट्ट प्रस प्रसेवन इस्माल ब्राकेट क्लोष इस उपल टॉन एक्स मानना सेट आट तो इसमा ब्रेकेट क्लोस का मान क्या है तो इसका मान सीधे सिदा रहा था 25 प्टे 9 25.9 वाट इस दे वैल्यू ओफ इनकी वैल्यू थी ठीक है जब आपको एज उगल टो वन दिया है भी इस उगल टो मैनस तूर दिया है तो आपको वैल्यू निकालनी थी इसकी ठीक है इस फॉर्मूल आउंको से डिवाइट करना था और जिसमा जो आंसर आ रहा था वह आंसर आपका रहा था फॉर्थ वन एक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस एक्स वाई वाई मैनस एक्स अगला प्रश्ण था ठीक है वाट इस दा मीन आउफ दो मीन ओड एंड डेट गिवन ब्लो यह mathematical theorem जो होती है एक statement होता है ठीक है जिससे आपने प्रूब करना होता है यानि कि प्रूब कर दिया होता है यह एक अथन जिससे अपग्रेग तो की सतर्ख संगेतिक त्यारा सिद्द क्या जाता है ठीक है a statement that has been proven by logical argument based on axioms ठीक है अगला वस्तों है जो कि एक समान वस्तों क से युद्द करें जाना चाहिए तो यह क्या किया जा सकता है यह और 20 का से उतर है से के लिए आप पर्युचना कर सकते हैं और 6-3 परमण कर सकते हैं कि अगले किस विदी से यह सिद्धिक आज़ा सकता है कि दो सम पूर्णाव को सदेव सम होता है तो यहां पर डारेक्ट प्रूफ यहां के प्रितेक शूपगति की बात कर रहा है सम आप टूईवन इंटीजिस इस ऑल्वेस इवन नेक्स्ट है गणित के उच्छ प्रात्मि जाएगा आपका ABDE ठीक है ABDE यहांने की विजुलाइशन ट्रांस्पोर्ट इशन जनलेशन और एस्टिमेशन नेक्स्ट है नेक्स्ट है निमलेख मैंसे किस कार एको कार से विध्यारतियों में वेचना आत्मक विचारों के विकास के संभावन नियूनतम होगी तो यहां प प्रस्ट कुछ आगा है कैलकुलेट दो वॉलिम और राइट सर्कुलर सिलिंडर ओफ रेडिस 3.5 सेंटिमेटर है 10 सेंटिमेटर ठीक है तो यहां पर जो से तो जाएगा हमारा फस्ट होगा तो इस तरह से दोस्तों मैस के कुश्चन आज हमने सॉल्फ किया है उम्मीद करता हैं नेक्स पार्ट साइंस में चल दी थैंक यू फ्रेंड्स